नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक आज नियोजन नीति पर चर्चा की उम्मीद। सोमवार को Jharkhand कैबिनेट की बैठक है। बता दें कि यह बैठक दोपहर तीन बजकर तीस मिनट से प्रोजेक्ट भवन में आयोजित होना है। इस बैठक की अध्यक्षता राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। बता दें कि इस बार के कैबिनेट बैठक में कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है। साथ ही उम्मीद यह भी जताई जा रही है कि नई नियोजन नीति मामले पर भी इस बैठक में चर्चा की जा सकती है। जानकारी हो कि नई नियोजन नीति के विरोध में कई छात्रों ने मोर्चा खोल दिया है। वहीं Jharkhand में 15 मार्च से मौसम में जो परिवर्तन देखने को मिले हैं, वैसे में कई किसानों को परेशानी हुई है। जानकारी हो कि आंधी और ओलावृष्टि की वजह से रबी फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। साथ ही सब्जियों की खेती भी प्रभावित हुई है। अब ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि इस बैठक में किसानों के लिए राहत भरे ऐलान किए जा सकते हैं। जानकारी हो कि बीते दिनों कृषि मंत्रालय ने सभी जिलों में उपायुक्तों को ओलावृष्टि की वजह से रबी फसलों को हुए नुकसान का आकलन करने का निर्देश दिया था। ईडी कार्यालय पहुंचे पूर्व गृह सचिव राजीव अरुण एक्का। राज्य के पूर्व गृह सचिव और मुख्यमंत्री के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ईडी कार्यालय पहुंचे हैं। यहां ईडी के अधिकारी उनसे कई मुद्दों को लेकर पूछताछ करेंगे। हालांकि ईडी कार्यालय आते समय उन्होंने मीडिया कर्मियों से बातचीत नहीं की है, लेकिन उम्मीद जताई जा रही है कि पूछताछ से निकल कर वो मीडिया से रूबरू हो सकते हैं और पूछताछ से संबंधित जानकारी साझा कर सकते हैं। बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय की ओर से उन्हें पहले ही समन भेजा गया था और पूछताछ के लिए बुलाया गया था। बता दें कि पूर्व गृह सचिव राजीव अरुण एक्का से ईडी के अधिकारी मनी लॉन्ड्रिंग केस में उनसे कई सवाल पूछ सकती है। Jharkhand में तेरह हजार से अधिक जवान शोभा यात्रा की सुरक्षा में। Jharkhand में रामनवमी की शोभा यात्रा के दौरान सुरक्षा के दृष्टिकोण से पुलिस मुख्यालय ने तैयारी पूरी कर ली है। पुलिस मुख्यालय ने सुरक्षा के लिए एटीएस से लेकर जिला पुलिस व सीआरपीएफ के तेरह हजार से अधिक फोर्स सभी जिलों को उपलब्ध करा दिया है। इसमें सबसे अधिक पुलिस बल की तैनाती Ranchi और हजारीबाग जिले में की गई है। सभी रेंज डीआईजी को भी अलग से डेढ़ डेढ़ सौ समेत कुल ग्यारह सौ सशस्त्र बल और लाठी बल उपलब्ध कराया गया है। बता दें, पुलिस मुख्यालय कंट्रोल रूम से पूरे राज्य में शोभा यात्रा के दौरान विधि व्यवस्था की मॉनिटरिंग होगी। इसके लिए वहां भी एक डीआईजी, तीन एसपी, तीन डीएसपी और तीन इंस्पेक्टर की तैनाती उनतीस मार्च से होगी। Jharkhand के प्राइवेट स्कूलों में खाली रह गई बीपीएल बच्चों की सीटें। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022-23 में राज्य के मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों में कुल उनहत्तर सौ चौहत्तर सीटों पर बीपीएल बच्चों का नामांकन होना था।
विभाग ने शत प्रतिशत सीटों पर बच्चों का नामांकन सुनिश्चित कराने का निर्देश भी दिया था। इसके बावजूद निजी स्कूलों में केवल तैंतालीस सौ छियासी बीपीएल बच्चों का ही नामांकन हुआ, जबकि पच्चीस सौ अट्ठासी सीटें रिक्त रह गई। बता दें, राज्य में वर्ष 2011-12 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू किया गया था। इसके तहत राज्य के मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों एंट्री क्लास में 25 फीसदी सीटों पर बीपीएल बच्चों के नामांकन का प्रावधान है। मनरेगा मजदूरों को अब मिलेंगे दो सौ पचपन रुपये। मनरेगा के मजदूरों के लिए खुशखबरी है। बता दें, केंद्र सरकार ने मनरेगा मजदूरों की मजदूरी बढ़ा दी है। Jharkhand में मनरेगा मजदूरों की मजदूरी दो सौ दस रुपये से बढ़ाकर दो सौ अट्ठाईस रुपये कर दी गई है। यानी केंद्र की ओर से यहाँ मनरेगा मजदूरी में कुल अठारह रुपये की बढ़ोतरी की गई है। बता दें, मजदूरी की बढ़ी हुई दर एक अप्रैल की तिथि से प्रभावित होगी। फिलहाल Jharkhand में मनरेगा मजदूरों को कुल दो सौ सैंतीस रुपये मजदूरी मिलता है। इसमें सत्ताईस रुपये राज्य सरकार की ओर से दिए जाते हैं, जबकि दो सौ दस रुपये केंद्र सरकार की ओर से मिलते हैं। केंद्र सरकार की ओर से की गई बढ़ोतरी के बाद कुल मजदूरी दो सौ पचपन रुपये हो जाएगी। Jharkhand में जल्द बनेंगे अंतर्राष्ट्रीय स्तर के छह फोर लेन कॉरिडोर। राज्य के औद्योगिक और पर्यटन क्षेत्रों के विकास को लक्ष्य बनाकर कॉरिडोर बनाने की योजना तैयार की गई है। जानकारी हो कि Jharkhand में पथ निर्माण विभाग फोर लेन वाले छह रोड कॉरिडोर बनाएगा। बता दें कि सभी कॉरिडोर अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हाईवे होंगे। साथ ही इन कॉरिडोर के बनने से राज्य के अंदर यात्रा करने वालों को कम समय और कम दूरी तय करनी पड़ेगी, जिससे लोगों को बहुत ही सहूलियत होने की संभावना है। मिली जानकारी के अनुसार तीन सौ तिरानवे किलोमीटर का ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, एक सौ इक्कीस किलोमीटर का ईस्ट कॉरिडोर और 275 किलोमीटर का नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, 140 किलोमीटर का सेंट्रल कॉरिडोर, 270 किलोमीटर का टूरिस्ट कॉरिडोर और 170 किलोमीटर का होली टूरिस्ट कॉरिडोर शामिल है। कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे बोले, विपक्ष के सभी नेता दे देंगे इस्तीफा। Jharkhand कांग्रेस के प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा है कि अगर जरूरत पड़ी तो केंद्र सरकार की कार्यशैली के विरोध में विपक्षी दलों के नेता इस्तीफा दे देंगे। उन्होंने Jharkhand की राजधानी Ranchi में बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर कहा है कि सरकार विपक्ष की आवाज़ को दबाना चाहती है, इसके खिलाफ विपक्ष एकजुट हो रहा है। राजघाट पर कल सभी विपक्षी दलों ने कहा है कि अगर जरूरत पड़ी तो Jharkhand समेत पूरे देश में विरोधी दल के सभी नेता इस्तीफा दे देंगे। उन्होंने कहा है कि Ranchi में आज इस विषय पर पार्टी के सभी वरिष्ठ नेताओं से चर्चा की जाएगी और राहुल गांधी को हुई सजा के बाद केंद्र सरकार और भाजपा के खिलाफ किस तरह से आंदोलन करना है उसकी रूपरेखा तैयार करेंगे। बता दें कि मोदी सरनेम पर टिप्पणी करने के मामले में सूरत की एक अदालत ने राहुल गांधी को दोषी करार देते हुए दो साल की सजा सुनाई है। नीलांबर पीताम्बर दोनों भाइयों के शहादत दिवस पर विवाद। Jharkhand सरकार के सरकारी फरमान के मुताबिक पलामू में हुए जंग ए आज़ादी के दो महानायक स्वतंत्रता सेनानी नीलांबर और पीताम्बर शाही का शहादत दिवस 28 मार्च है।
कहा गया है कि इन दोनों भाइयों को पकड़कर लेस्लीगंज लाया गया और यहीं बिना कोई कानूनी कार्रवाई किए 28 मार्च अठारह सौ उनसठ को फांसी दे दी गई। इसी आधार पर पूरे राज्य में 28 मार्च को दोनों भाइयों का शहादत दिवस मनाया जाता है। हालांकि इसे लेकर इतिहासकार और लेखकों में मतभेद रहे हैं। नीलांबर पीताम्बर को लेकर अलग अलग लेखकों ने इनके शहादत तिथि में विभिन्नता बताया है। गढ़वा के इतिहासकार डॉक्टर रमेश चंचल द्वारा लिखित नाटक मैं पलामू हूँ में जिक्र है कि इन दो सूरवीर भाइयों को अंग्रेजी हुकूमत ने 28 मार्च को ही लेस्लीगंज में बरगद के पेड़ से लटकाकर फांसी दी थी। सुदूर इलाकों में शुरू होगी बाइक एम्बुलेंस सेवा। धनबाद जिले के सुदूर ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा प्रदान करने के लिए जल्द ही बाइक एम्बुलेंस सेवा शुरू की जाएगी। इसका वैसे ग्रामीणों को लाभ मिलेगा जो सुदूर ग्रामीण इलाके व पहाड़ी की तलहटी के गांव में रहते हैं। इन गांव के टोलों में चार पहिया वाहन पहुंचना मुश्किल है। ऐसे में आकस्मिक स्थिति में जरूरत पड़ने पर मरीजों को सरकार द्वारा संचालित 102 एम्बुलेंस सेवा का लाभ नहीं मिल पाता है। इस समस्या से निपटने के लिए स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा व परिवार कल्याण विभाग ने धनबाद समेत अन्य जिलों में बाइक एम्बुलेंस सेवा शुरू करने का प्रस्ताव तैयार किया है। योजना के तहत धनबाद को पाँच बाइक एम्बुलेंस देने की तैयारी है। योजना को लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से ऑफिशियल वेबसाइट पर जल्द ही नोटिफिकेशन प्रकाशित होगा। पूर्व रामगढ़ विधायक ममता देवी को हाई कोर्ट से राहत। Jharkhand हाई कोर्ट से रामगढ़ की पूर्व विधायक ममता देवी को राहत मिली है। जस्टिस नवनीत कुमार की अदालत ने ममता देवी को जमानत की सुविधा प्रदान कर दी है। फिलहाल ममता देवी को हजारीबाग केस में नियमित जमानत मिली है। वहीं रामगढ़ के मामले में अगली सुनवाई के लिए इकतीस मार्च की तिथि निर्धारित की गई है। ममता देवी को दो मामलों में सजा मिली है। फिलहाल ममता देवी अभी जेल से बाहर नहीं आएंगी। बता दें कि ममता देवी को रामगढ़ और हजारीबाग की निचली अदालत ने दो अलग अलग मामले में सजा सुनाई है। जमशेदपुर जिले में हेल्थ ऑन व्हील की शुरुआत। सुदूरवर्ती क्षेत्र में स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ सुगम तरीके से जरूरतमंदों तक पहुंचाने के लिए सोमवार को जमशेदपुर जिले में हेल्थ ऑन व्हील कार्यक्रम की शुरुआत की गई। जिले के उपायुक्त विजया जाधव ने मुख्यालय से पांच एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। उक्त एम्बुलेंस हंस फाउंडेशन की ओर से जिले को मुहैया कराया गया है। उपायुक्त विजया जाधव ने बताया है कि जिले के लोगों को सुगम तरीके से स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया कराने के लिए हेल्थ सेंटर आपके द्वार शुरू किया गया है, जिससे सुदूर ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को उनके घर पर ही स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ मिल सके। Jharkhand के सिर्फ 126 थानों में लगे हैं सीसीटीवी कैमरे। देश के सभी पुलिस थानों में सीसीटीवी कैमरा अनिवार्य रूप से लगाने का आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया है। इसके बावजूद Jharkhand के कई पुलिस थाने अब भी ऐसे हैं जहां कैमरे नहीं लगे हैं। रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand के पाँच पुलिस थानों में से केवल 126 में ही सीसीटीवी कैमरे लगे हैं। हालांकि तीन थानों में सीसीटीवी कैमरा लगाने का काम जारी है। थानों में सीसीटीवी कैमरा लगाने की जिम्मेदारी Jharkhand agency for promotion of information technology JAP IT की है। बता दें देश भर के 17,535 थानों में से 14,834 में सीसीटीवी कैमरा लगे हैं।
मिड डे मील के लिए चार बार टेंडर जारी होने के बाद भी नहीं मिल रहे ठेकेदार। Ranchi जिले के इक्कीस सौ अट्ठाईस सरकारी स्कूलों के बच्चों को मिड डे मील का संकट पैदा हो गया है। इन स्कूलों तक गोदाम से खाद्यान्न पहुंचाने के लिए ठेकेदार नहीं मिल पा रहे। जिला शिक्षा अधीक्षक कार्यालय ने इसके लिए जनवरी माह से अब तक चार बार टेंडर निकाल चुकी है, लेकिन किसी निविदा दाता ने टेंडर ही नहीं भरा। ठेकेदार की तलाश के लिए एक बार फिर नया टेंडर निकाला गया है। बता दें, जिला शिक्षा अधीक्षक कार्यालय से जारी नोटिस के मुताबिक टेंडर एप्लीकेशन 27 मार्च तक डाले जा सकते हैं। इसके बाद 28 मार्च को डीडीसी ऑफिस में गठित निविदा समिति के सामने निविदा खोली जाएगी। नया ठेकेदार मिलने के बाद यह समस्या दूर हो सकती है। नियुक्तियों का साल होगा 2023। Jharkhand में 2023 नियुक्तियों का वर्ष होगा। मिली जानकारी के मुताबिक Jharkhand में चौहत्तर हज़ार से ज़्यादा खाली पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। एक सप्ताह में उनचालीस से उनचालीस पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी हो चुके हैं। वहीं अप्रैल मई तक एक दर्जन और विज्ञापन जारी होने की उम्मीद है। बता दें, जेपीएससी ने बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के चौहत्तर पदों पर वैकेंसी निकाले हैं। वहीं Jharkhand में आने वाले दिनों में प्रारंभिक स्कूलों में पचास हज़ार सहायक आचार्यों, पहले चरण में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे और दूसरे चरण में चौबीस हज़ार चार सहायक आचार्यों की नियुक्ति शुरू होगी। स्कूलों में दस हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.